आप Premanand Maharaj को जानते हैं? वही वृंदावन वाले Premanand Maharaj जो आपको लगातार आपके यूट्यूब रील्स पर, सोशल मीडिया के रील्स पर ज्ञान देते हुए नजर आते हैं। वही Premanand Maharaj जिनके यहाँ कुछ दिनों पहले देश के फेमस क्रिकेट खिलाड़ी विराट कोहली और बॉलीवुड एक्ट्रेस Anushka शर्मा गई थी और वो तस्वीरें खूब वायरल हुई थी। और उसके बाद आप अगर सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं और अगर आप रील्स देखते हैं तो आपको रील्स में उनके वीडियो, उनके प्रवचन, तमाम बातें एक तरीके से सामने आने लगी और बहुत सारे लोग इस इनको लेकर चर्चा करने लगे। इन चर्चाओं के बीच वृंदावन में एक अफवाह फैली। दरअसल रविवार की रात ये अफवाह फैली कि Premanand Maharaj का स्वर्गवास हो गया है, उनका देहांत हो गया है। इसको लेकर एक तरीके से पूरे जो उनके भक्त हैं वृंदावन में, उनमें एक खलबली सी मच गई। लोग आश्रम के बाहर आकर खड़े होने लगे, भीड़ जुटने लगी। इस अफवाह को लेकर खूब तेज चर्चा होने लगी सोशल मीडिया पर और लोग पूछने लगे। दरअसल पिछले कुछ दिनों में कुछ ऐसे भी वीडियो उनके सामने आए जिसमें वो अपने स्वास्थ्य के बारे में बातचीत करते हुए नजर आते थे, बताते थे कि मुझे कितना कष्ट है लेकिन मैं आपको बताता नहीं हूँ, इस कष्ट के रोने को क्या लेना है। ऐसी बातें वो लगातार करते रहते हैं। ऐसे में जब सोशल मीडिया पर यह अफवाह फैली तो तमाम उनके भक्त जो है वो आश्रम के सामने जा पहुंचे। ऐसे में कुछ समय बाद आश्रम ने एक नोट जारी किया। राधा निकुंज आश्रम ने लिखा कि पूज्य महाराज जी पूर्णतः स्वस्थ है, आप सभी एकदम निश्चिंत रहें और अफवाहों पर ध्यान न दें। पूज्य महाराज जी से संबंधित कोई भी जानकारी हमारे ऑफिशियल मीडिया प्लेटफॉर्म से ही लें, अन्यथा किसी जानकारी को न मानें। ना सिर्फ ये पोस्ट, इस बात की जानकारी को पोस्ट करने के लिए UP Tak ने उनके शिष्य नवलगिरी से फोन पर बातचीत की, जिसमें उन्होंने इस बात की पुष्टि की कि Premanand Maharaj बिल्कुल स्वस्थ है, उनके स्वास्थ्य को कुछ नहीं हुआ है। जितनी बातें सोशल मीडिया पर चल रही हैं वो अफवाह है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है, वो बिल्कुल स्वस्थ है। वो लाइव भी आ चुके हैं सुबह सवेरे और उन्होंने जनता को संबोधित भी किया है, उन्होंने दर्शन भी दिया है। ये सारी बातें फ़ोन पर उन्होंने एक तरीके से पुष्ट किया और ये बताया कि Premanand Maharaj को जो लेकर अफवाह उड़ी थी वो बिल्कुल एक तरीके से अफवाह है, उसमें कोई सच्चाई नहीं है। आपको बता दें कि Premanand Maharaj वृंदावन में पिछले 30 साल से ज़्यादा से निवास कर रहे हैं। वो श्री हति हरि बल्लभ राधा बल्लभ संप्रदाय के संत श्री राधा बल्लभ जी के भक्त हैं। Premanand Maharaj टेर कदम्बर बने आश्रम में रहते हैं। Premanand Maharaj हर सुबह यमुना दर्शन के बाद रात्रि 2 बजे से सत्संग करते हैं और फिर भक्तों के बीच बातचीत भी करते हैं। उनके जो प्रवचन के वीडियो है वो सोशल मीडिया पर वायरल होते थे। आपको बता दें कि वायरल की जो बातचीत है और जो इनकी पॉपुलैरिटी है, पहले से भी पॉपुलर थे, लोग जानते थे, लेकिन जब वामिका यानी कि जब अनुष्का शर्मा और विराट कोहली अपनी बेटी वामिका को लेकर दर्शन करने पहुंचे और वो जो तस्वीरें सामने आई, उसके बाद उनकी पॉपुलैरिटी में काफ़ी इजाफा हुआ और सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा चर्चा में आने लगे। हालांकि वो बात भक्ति और साथ ही साथ एक तरीके से जीवन दर्शन की करते रहते हैं, लेकिन जो अफवाह वृंदावन में उड़ी उसको लेकर जानकारी यह है कि वो बिल्कुल तरीके से झूठी अफवाह, बिल्कुल स्वस्थ है। ये जानकारी आश्रम की तरफ से जारी कर दी गई है। तो स्टोरी आपके लिए मथुरा से भेजी थी हमारे सहयोगी मदन गोपाल शर्मा ने, प्रस्तुत किया मैंने रजत ने और कैमरे के पीछे हैं सिद्धार्थ। देखते रहिए UP Tak. नमस्कार।